हेलो हाय स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? माई सेल्फ VIJAYPATIL। मैं आज आपको मैथमेटिक्स में JEECO-ORDINATE GEOMETRY JEE MAINS और एडवांस के लिए तैयार कराने आया हूं। दोस्तों, मैं आपको इन दो महीने में पूरा syllabus बैक टू बैक, पूरा syllabus डेली आपको हर टॉपिक पर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कहाँ कहाँ से प्रॉब्लम्स आते हैं सारे के सारे डिस्कस करने वाला हूँ। दोस्तों, मेरी क्लास दूसरों से डिफरेंट क्यों होगी वो मैं आपको बता सकता हूं। नंबर फर्स्ट, मैं आपको एक क्लास में एटलीस्ट एक बड़ा टॉपिक कवर करूंगा जिससे आपके जेईई मेंस में या एडवांस में एक या दो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। समझ में आ गया? ज्यादा बात ना करते हुए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं जिससे आपको फायदा बहुत ज्यादा मिलेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए कॉपी पेन निकाल लीजिए, स्टार्ट करते हैं JEECO-ORDINATE GEOMETRY। ठीक है दोस्तों, ओके स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों JEECO-ORDINATE GEOMETRY में आप लोग जानते हैं नंबर फर्स्ट डिस्टेंस फार्मूला ही आता है। ये देखिए distance between two point, distance फार्मूले में दोस्तों मैं फिलहाल स्टार्ट तो वही करूंगा JEECO-ORDINATE GEOMETRY, जिससे आपको कनेक्टिविटी पूरी मिल जाएगी, है ना दोस्तों। X axis origin Y axis, two D में मैंने दो पॉइंट्स लिए, A x one y one, B point x two y two. दोस्तों ए बी के बीच का distance, distance between two points A and B, x two minus x one the whole square plus y two minus y one the whole square. इसके अंदर कुछ ज्यादा प्रॉपर्टीज होती नहीं है। अगर इन केस कोई बात होती है तो ज्यादा से ज्यादा एक कोऑर्डिनेट ओरिजिन अगर मैंने पकड़ लिया, दूसरा कोऑर्डिनेट कुछ और भी ले लिया एक्स वाई, तो याद रखिएगा ए बी के बीच का distance only x square plus y square होता है। करेक्ट। नेक्स्ट, ये डिस्टेंस फार्मूला। सेकंड जो सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्त, इनके क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन तो लड्डू दूंगा दोस्त, फिर सेकंड क्वेश्चन अच्छा देना शुरू करूंगा। फर्स्ट क्वेश्चन आप नोट करेंगे। First question, find A if the distance between, distance between ए क्या दिया है? Three comma A, B, B point यार जल्दी से देखो यार क्या दिया हुआ है, four comma one and A B के बीच का डिस्टेंस रूट टेन। ओके दोस्तों, A B equal to under root of x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। जैसे कि आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बैठे हैं तो फार्मूला वार्मूला नहीं, फटाफट लिखना है आपको। ए बी की वैल्यू पुट करी, वन का square one, one minus A का whole square, squaring both the sides, tan equal to 1 plus 1 plus a square minus 2a। अब देखिएगा a square minus 2a minus 8 equal to 0। ठीक है दोस्तों, इसको उठा के इधर ट्रांसफर कर दिया, ए स्क्वायर फोर टू जा eight minus eight equal to zero, a common हो गया, a minus four plus two, a minus four equal to zero, a minus four a plus two equal to zero, a equal to four, a equal to minus two. ये आपको आता था, पर दोस्तों टॉपिक तो स्टार्ट करना ही है ना, मैं आपको पूरा टॉपिक कराने की बात कर रहा हूँ। ठीक है, जल्दी से नोट करें, फटाफट नोट करें, फटाफट नोट करें। देन सेकेंड स्टार्ट कर दें। इसे मैं रफ करना चाहूंगा, पोज कर लीजिए चाहो वीडियो। ठीक है दोस्तों, कंटिन्यू, क्योंकि टाइम हमारे पास कम है, काम बहुत ज्यादा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें आपको मैं डिस्कस करना सिखाऊंगा। वाओ दोस्तों, एक if three vertices of a rectangle are 0, 0, 2, 0, 0, 3, then the coordinate of the fourth vertex. आपको फोर्थ वर्टेक्स चाहिए तो जनरली बच्चा क्या करता है, फटाफट यूं यूं बनाने की कोशिश करता है रेक्टेंगल, ए लिखा 0 0, ये बी लिखा 2 0, सी लिखा 0 3, ऐसे ही कुछ है I think. ठीक है, और ये फोर्थ वर्टेक्स लिख दिया एक्स कॉमा वाई, और फिर डिस्टेंस फार्मूला लगाने लगा। नहीं दोस्तों, इसे आप कोशिश करिएगा, कोशिश करिएगा कि एक्सिस पे बनाओ। जैसे ही आप एक्सिस पे बनाओगे तो आपको सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी अच्छे से। नंबर फर्स्ट देखिए दोस्तों, रेक्टेंगल की बात करें तो एक कोऑर्डिनेट इसका 0, 0 है, तो सेकंड एक्स एक्सिस पे आएगा ए 2, 0, थर्ड आएगा यहाँ 0, 3, तो यहाँ का ही पॉइंट। अब एक बात बताइएगा, ए 2, 0 मतलब parallel to Y axis line, Zero comma three parallel to x axis line, जहां पर ये इंटरसेक्ट करेगा ये फोर्थ कोऑर्डिनेट मिल जाएगा आपको टू कॉमा थ्री पैरेलल है, तो ये टू डिस्टेंस है, ये थ्री डिस्टेंस है, तो आपका फोर्थ कोऑर्डिनेट आ गया टू कॉमा थ्री। आपको लगाने की जरूरत नहीं है फार्मूला, ठीक है दोस्तों, जल्दी से नोट करें। देन सेकेंड प्रॉब्लम जब तक मैं आपको बता रहा हूं, आइए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, जल्दी से फटाफट फटाफट इस प्रॉब्लम को एक बार पढ़ने की कोशिश करें, पढ़ने की कोशिश करें। The vertices of a quadrilateral at minus two four, one five, four three and one two show that the that this quadrilateral is a parallelogram, is a parallelogram. आप सब जानते होंगे, याद रखिएगा दोस्तों। सबसे पहले इस क्वाड्रिलेटरल को पैरेललोग्राम प्रूफ करने के लिए मुझसे बनेगा नहीं, जल्दबाजी में बना रहा हूं, प्लीज जल्दबाजी में बना रहा हूं। आप कोशिश करिए, आप कोशिश करिए, आप कोशिश करिए, आप कोशिश करिए। चलिए थोड़ा बहुत बन गया, हल्का फुल्का बना लो, क्योंकि ऐसे में अगर हम टाइम लगाएंगे ना तो दिक्कत हो जाएगी दोस्तों, ठीक है, दिक्कत हो जाएगी। फिर भी चलिए शुरू करते हैं हम लोग। आप बना लीजिएगा A B C D. A के कोऑर्डिनेट लिखिए जल्दी से, ए के कोऑर्डिनेट, ठीक है, फोर आएगा, sorry four, minus two comma four, and B के कोऑर्डिनेट है दोस्तों वन कॉमा फाइव, सी के कोऑर्डिनेट है दोस्तों फोर कॉमा थ्री और डी की coordinate one comma two, I think one comma two है। तो आपको पैरेललोग्राम प्रूफ करना है। पैरेललोग्राम प्रूफ करने के लिए आपको ये हमेशा पता होना चाहिए, हमेशा पता होना चाहिए पैरेललोग्राम में कि दोस्तों A B A C, sorry जो डायगोनल है उसका मिड पॉइंट बी डी के डायगोनल के मिड पॉइंट पर सेम लाई करता है। दैट मीन्स याद रखिएगा दोस्तों, एम के कोऑर्डिनेट फाइंड आउट करो। कैसे, इधर से देखिए तो minus two plus four by two आता होगा आपको मिड पॉइंट का formula, x one plus x two by two, x one plus x two by two. Next दोस्तों four plus three by two. तो दोस्तों ये कोऑर्डिनेट किसके through, A B A C के थ्रू। तो याद रखिएगा one comma seven by two, Number second B D के थ्रू देखिए जरा, तो इसका mid point one plus one by two, five plus two by two, that means one comma seven by two, A B C D parallelogram. समझ में आ गया दोस्तों? ठीक है दोस्तों, आइए नेक्स्ट, नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये जेईई मेंस में आ चुका है, जेईई मेंस में आ चुका है ये क्वेश्चन। जरा इसको देखिएगा, आपको बड़ा पसंद आने वाला है ये question. If non-zero numbers A, B, C, A, B, C are in HP, are in HP, then the straight line x by A plus y by B plus 1 by C equal to 0, 1 by C equal to 0 always passes through the point, always passes through the point. ठीक है दोस्तों, दोस्तों एक काम करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस कर लेते हैं आप लोगों को। आइए दोस्तों, कोई बड़ा काम नहीं है, इधर देखिएगा, मान लेते हैं A comma B comma C are in AP। तो एपी के लिए आप जानते हो कि second term minus first term equal to third minus second के इक्वल है, तो two B equal to A plus C हो जाता है। बोलो हाँ या ना? याद रखिएगा दोस्तों, A comma B comma C are in HP अगर कहीं लिखा है तो हमेशा एक बात याद रखना, एचपी हमेशा एपी का रेसिप्रोकल होता है, यानी one by A comma one by B comma one by C are in AP. Second term minus first term always third term minus second term के इक्वल होता है। बी को उधर ट्रांसफर करो तो two B by B equal to one by A plus one by C. अब इसको इधर फेंक दो, तुम्हारा काम बहुत अच्छा हो जाएगा। One by A minus two by B plus one by C equal to zero. मैंने कुछ सोचा ही नहीं, मैंने इससे इसको कंपेयर किया, x upon A plus y upon B plus one upon C equal to zero. One by A, A तो है, एक्स मतलब वन होना चाहिए, वाई मतलब माइनस टू होना चाहिए। That means कौन से पॉइंट से पास हो रहा है, वन कॉमा माइनस टू से पास हो रहा है। अभी एपीजीपी जब आएगा तो मैं इसके बारे में बहुत बहुत पॉजिटिव नॉलेज देने वाला हूं आप लोगों को। जल्दी से फटाफट इसे कॉपी करो। जेईई मेंस 2004 या 5 का क्वेश्चन है, मुझे याद नहीं आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट मेरे दोस्तों, नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करने जा रहे हैं हम लोग। देखते हैं, अगर आप लोगों ने सपोर्ट किया तो मैं आपको बहुत कुछ बताने वाला हूं। आइए, दोस्तों सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं, ठीक है, नोट कर लिया जब तक मैं क्वेश्चन तो लिखता ही हूं। वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है दोस्तों, आइए प्रूव that. ये तो क्वेश्चन बहुत ही आसान है। ए दिया है, बी दिया है, सी दिया है एंड डी दिया है। डी के कोऑर्डिनेट टू कोमा थ्री दिया। Are the vertices of a rectangle, ये आपको प्रूव करना है। रेक्टेंगल का मतलब क्या हो जाएगा? सिंपल सी बात है, अपोजिट साइड्स आर इक्वल, ठीक है, and diagonals are also equal, ठीक है। और रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है? A into B, length into breadth. दोस्तों आइए, ये आप लोगों ने लिख ही लिया होगा, अच्छे से लिख लिया होगा, अच्छे से कर लिया होगा, ठीक है दोस्तों। आपको मैं बताना चाहूंगा इसके बाद का क्वेश्चन। देखिए एक रेक्टेंगल है। अब भाई साहब रेक्टेंगल फिर मुझसे नहीं बनेगा, फिर तुम चिल्लाओगे, फिर भी मैं कोशिश करता हूँ बना लूँ। ए बी सी और ये डी, ठीक है। ए बी सी, ए के coordinate minus four comma minus one, B के, सी के और ये डी के कोऑर्डिनेट में लिखने जा रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले इसके आप मैं लिखना चाहूंगा second minus two minus four और उसका क्या है four comma zero and two comma three, ठीक है दोस्त। अब आपको बनाना है, बनाना है मतलब क्या भाई, ए बी का डिस्टेंस निकालो, हमेशा सी डी के इक्वल होना चाहिए। ये आएगा अंडर रूट थर्टीन, मुझे याद था, इसका डिस्टेंस इसके डिस्टेंस के इक्वल होगा। समझ में आ गया? तुम निकाल के देखना बी सी का डिस्टेंस ए डी के डिस्टेंस। मैं आपका टाइम सेव करा, उसमें एक आपको अच्छी नई ट्रिक बता सकता हूँ। समझ में आया? इसका डिस्टेंस आएगा अंडर रूट थर्टीन, करके दिखाऊं, चल देख लो, मुझे क्या दिक्कत। माइनस टू प्लस फोर का whole square minus four plus one का होल स्क्वायर, इतने में ही काम हो जाएगा। अंडर रूट फोर आ जाएगा, ये आ जाएगा नाइन, ये आ गया अंडर रूट थर्टीन, करेक्ट। ठीक है दोस्तों, अब एरिया कैसे फाइंड आउट करते हैं? एरिया आप सब जानते हो, ए इंटू बी। ए क्या है? Under root thirteen into two under root thirteen, that means twenty six square units. ये आसान है ना, फटाफट, इसलिए थोड़ा स्पीडली कर रहा हूँ। अभी इसके बाद बहुत कुछ आने वाला है। चलिए इसके अगले क्वेश्चन से ही अब हम डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा स्पीड को कम करूंगा, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट ये आया क्वेश्चन, ये आएगा आपके एग्जाम में, एकदम तो करके बताओ।
कर भी लोगे ना तो पाँच क्वेश्चन का खून करोगे जब जाके करोगे इस क्वेश्चन को सॉल्व। पाँच क्वेश्चन का मर्डर करोगे बेटा, पता है, मतलब आप बोलोगे सर ये क्या बोल रहे हो आप, भाई साहब आपको इस क्वेश्चन को करने में फाइव मिनट्स लगेंगे। कितने मिनट्स लगेंगे? फाइव मिनट्स। और मैं नहीं चाहता कि आप फाइव मिनट्स लगाओ, समझ में आ गया दोस्तों? मैं नहीं चाहता फाइव मिनट्स लगाओ। उसके लिए मेरे पास कुछ टेक्निक्स हैं, ठीक है। आइए दोस्तों, सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट हम कोशिश करते हैं, ठीक है। मैं यहाँ बनाने जा रहा हूँ, जरा ध्यान से अच्छे से समझने की कोशिश करो, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले मान लेते हैं, मान लेते हैं, मैं फिर बोल रहा हूँ एक्सिस पे नहीं बना रहा हूं, मैं सिर्फ छोटे सा काम कर रहा हूं। देखिए दोस्त, मान लेते हैं, फिर बोल रहा हूं, इधर देख लीजिएगा, फिर मत बोलना कि आप कुछ सर ये तो गलत बनाया। कई बार कुछ गलत चीज बना करके भी आप अपना भला कर सकते हो, ठीक है। मान लेते हैं हम, ठीक है, मान लेते हैं हम कोई एक स्क्वायर यहाँ पे मैंने बनाया, ठीक है। मैं ए बी सी डी अगर एक्सेस पे बनाने लगूँगा टाइम बर्बाद होगा, मुझे नहीं बनाना, टाइम बर्बाद नहीं करना। फोर कॉमा टेन और एक, एक पॉइंट है क्या, minus six comma eight, minus six comma eight second quadrant में आता है, मुझे भी पता है, मत ज्ञान देना मुझे, समझ में आ गया जो मैं बोल रहा हूं। मेरा शॉर्टकट, मेरा तरीका, उधर सुनो, पहले शॉर्टकट छोड़ देता हूं, पहले शॉर्टकट छोड़ देता हूं, पहले बात करता हूं। अपोजिट वर्टाइसेस दिए हुए हैं, बी और सी फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड आउट करना है? बी और सी की वैल्यू निकालनी है। बी और सी की वैल्यू निकालने के लिए मुझे कैसा करना पड़ेगा उसे समझने की कोशिश करो आप, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले मैं एक काम करता हूं, मैं पहले टेक्निकल बात बताता हूं, ठीक है। एक बात बताओ, इसे x कॉमा वाई मानो, डिस्टेंस फार्मूले से अगर बात करें, ये राइट एंगल ट्रायंगल हो जाएगा, ये 90 डिग्री है तो समझ गए। पाइथागोरस थ्योरम लगा करके आप इससे ये निकाल लेंगे और ये इन दोनों ये साइड से इक्वल है, दो इक्वेशन इससे बना लोगे, एक इक्वेशन एक पाइथागोरस से बना करके बहुत बड़ी इक्वेशन सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। वो छोड़ो, वो भी मेथड छोड़ो भाई साहब। इस लाइन का स्लोप फाइंड आउट करो, ये 45 मान लेते हैं, ये बाइसेक्ट करेगा, इस लाइन का स्लोप मान लेते हैं एक्स कॉमा वाई निकाल लो, ठीक है। अब इस पर ये क्या है, परपेंडिकुलर है, तो m one m two equal to minus one, तो इसका स्लोप फाइंड आउट हो जाएगा, इसका स्लोप फाइंड आउट हो जाएगा। और इस लाइन की इक्वेशन पॉइंट है, स्लोप है, इक्वेशन बना लेना, पॉइंट है, स्लोप है, इक्वेशन बना करके कितना लंबा प्रोसेस है दोस्तों। पर मेरा तरीका देखिएगा, मैं इसे 10 सेकंड में सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। देखिए ये ऐसा आप लोगों ने किया होगा 100%। अब इस पूरे बेटा किसको? इसको मैं पूरे को उठा करके ओरिजिन पे शिफ्ट कर दूँगा। क्या कर दूँगा दोस्त? ओरिजिन। ओरिजिन पे शिफ्ट करने का मतलब है इसको इसी से माइनस कर देना। समझ में आ गया नहीं आ गया? याद रखिएगा दोस्तों, सबसे पहले shift, shift the origin, origin to four comma ten by transformation formation of axis. समझ गए? बाय ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एक्सिस, एस लिखा है, फॉर्मेशन ऑफ एक्सिस। सर कैसे करते हैं? कुछ मत करो, उठाओ इसको, इससे, इसी से माइनस कर दो तो पूरा ग्राफ यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। तो ये, ये ए वाला कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा पता है तुझे? ए वाला कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा जीरो, फिर इसको इसी नंबर से माइनस करना है, तो ये माइनस सी वाला जो कोऑर्डिनेट होगा माइनस टेन, क्यों? क्योंकि माइनस सिक्स और ये माइनस करना है तो माइनस फोर माइनस टेन हो जाएगा, और eight minus ten answer minus two हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। समझ गए दोस्तों? अब इसके बाद जरा जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं वो सुन लो। अब मेरा फार्मूला, मेरा फार्मूला मान लेते हैं ये स्क्वायर है, A B C D, A B C D. ये क्या है दोस्तों? ओरिजिन जीरो जीरो। ये क्या है दोस्तों? एच के। तो याद रखना बी के coordinate H minus K by two, H plus K by two, ये फार्मूला है, ये डायरेक्ट वैल्यू फाइंड आउट हो गई, समझ में आ गया। और डी के कोऑर्डिनेट, डी के coordinate H plus K by two minus H minus K by two. देखिएगा दोस्तों, मैं जो चीज समझा रहा हूं बहुत ध्यान से सुनना। आगे आपका काम, आपका काम हो गया। इधर ध्यान से एक बार वो समझ लो। मान लेते हैं कोई एक स्क्वायर है, अच्छे समझ लेना, एक सेकंड का काम है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आने वाला है, ठीक है। ए जिसके कोऑर्डिनेट हमेशा गिवन होंगे जीरो कॉमा जीरो, सी आपको दिया होगा एच के, तो आपको फाइंड आउट करना है बी और डी। तो बी के coordinate H minus K comma by two और H plus K by two होता है, डायरेक्ट बात कर रहा हूँ बी के कोऑर्डिनेट। और डी के कोऑर्डिनेट क्या होते हैं दोस्तों? डा-, आ, सीधी सी बात, जो वाई वाला है वो एक्स वाला हो जाएगा और इसमें माइनस लगा करके ये वाई वाला हो जाएगा।
समझ में आ गया, ये आपका काम खत्म। आइए दोस्तों, यहाँ जगह कम थी इसलिए मैंने इसको मिटाया है, वहां लिख दिया। दूसरा ये जीरो जीरो, ये एच और ये के है, तो बी के कोऑर्डिनेट, बी के coordinate minus H minus minus two by two, दूसरा H minus two by two, बस इसी के निकालना, बाकी ज्यादा मत करना। अब कितना हो जाएगा ये minus minus plus, minus eight minus four, minus twelve by two minus six, clear है। अब डी के कोऑर्डिनेट यहीं से लिख लेना, ये माइनस सिक्स यहाँ लिख देना, ओके, इसमें माइनस लगा के फोर कर देना, ठीक है। ये आ गया। अभी एक्चुअल में ये नहीं आया, अभी तो ये ओरिजिन पे शिफ्ट किया था, ओरिजिन पे ये पूरा स्क्वायर शिफ्ट किया, बी और डी के आगे वापस इसको ओरिजिन से इस पॉइंट पे शिफ्ट कर दो, तो इसके अंदर यही पॉइंट ऐड कर दो, उसमें सब्ट्रैक्ट किया था, इसमें ऐड कर दो, तो बी के मेन कोऑर्डिनेट आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे, फोर कॉमा टेन ऐड करना है, जिससे सब्ट्रैक्ट किया था उसी से ऐड करना है, तो ये जीरो हो जाएगा, कॉमा माइनस टू हो जाएगा। पता है क्यों, माइनस फोर प्लस फोर और माइनस सिक्स प्लस टेन, तो ये sorry minus six plus ten, तो ये फोर हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। नंबर सेकेंड, डी के कोऑर्डिनेट फाइंड आउट करना है, डी के कोऑर्डिनेट, तो एक बात याद रखिएगा, इसी के अंदर आप प्लस फोर कर देंगे, इसी के अंदर आप टेन ऐड कर देंगे, तो ये आ जाएगा माइनस टू कॉमा फोर्टीन। ये आ गया आपका शॉर्टकट। फिर से एक बार सुन लो, फिर से एक बार समझ लो, बहुत अच्छे से रिलैक्स होकर समझ लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत दिनों से आया नहीं है, आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने वाला है। देख लीजिए, आपसे बोल रहा है एक स्क्वायर के अपोजिट वर्टाइसेस दे रहा हूं मैं, आप मुझे बी और सी फाइंड आउट कर दो। ठीक है साहब, बी और सी फाइंड आउट कर दो। ठीक है, मैंने एक काम किया, मैंने कहा नेचुरल मेथड से चलूंगा तो मुझे कम से कम पाँच सात मिनट लगेगा, मुझे ये भी लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी shift the origin to four comma ten by transformation of axis, कुछ नहीं लिखना। इस स्क्वायर को मैंने कहीं भी बना दी, कहीं भी बना, अभी फिलहाल मैं कुछ बात नहीं कर रहा हूँ एक्सिस पर, इसको उठा करके मैं सिर्फ ओरिजिन पे शिफ्ट करना चाह रहा हूँ। किसी एक पॉइंट को उसी पॉइंट से माइनस कर देंगे दोनों में, तो याद रखना ये ओरिजिन पे शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, ओरिजिन पे शिफ्ट हो गया। आगे एक कॉर्नर मैंने एक काम किया, अब क्वेश्चन भूल जाओ, मैंने एक काम किया, एक क्वेश्चन है जिसके वर्टाइसेस के डायगोनल के स्क्वायर के एक फिक्स है जीरो कॉमा जीरो और एक क्या है एच कॉमा के है, तो उससे मैं डायरेक्ट ये फार्मूला निकाल चुका हूँ बी और डी का, h minus k by two, h plus k by two, ये बी का, और इसको मैं इधर लिखूंगा, इसको माइनस लगा के इधर लिख दूंगा, तो ये डी का कोऑर्डिनेट आ जाएगा। ठीक है, डी के कोऑर्डिनेट आ गए। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको कुछ नहीं करना है, इसके अंदर इसको उठाओ, ओरिजिन पे शिफ्ट करो। ये अब आपका क्या कोऑर्डिनेट नया पैदा हो गया, नया क्या पैदा हो गया, zero comma zero minus ten minus two पैदा हो गया। अब ये आपका एच हो गया, ये आपका के हो गया। तो बी के कोऑर्डिनेट फार्मूला मैंने आपको बी का बताया था, क्या बताया था आपको याद है, h minus k by two comma h plus k by two. ये यहाँ वैल्यू पुट कर दो, माइनस टेन माइनस टू की, तो ये बी का कोऑर्डिनेट निकल आया। दूसरा डी का कोऑर्डिनेट, डी का कोऑर्डिनेट तो आप इसी को उल्टा कर दो, लेकिन मैं लिख देता हूँ डी का coordinate h plus k by two minus h minus k by two, ये डी के यहाँ पुट कर दोगे तो ये पॉइंट आ जाएगा। बी और डी आ गया। अब आपको कुछ नहीं करना है इसके अंदर, आपको कुछ नहीं करना, वापस इसको उठा करके ओरिजिन से फोर कॉमा टेन पर शिफ्ट कर दो। तो ये फोर कॉमा टेन यहाँ माइनस करके ये लाया था ना, अब इसको ऐड कर दो, इसमें four comma ten, four comma ten add कर दो, इसमें फोर ऐड करूँगा तो जीरो हो जाएगा, इसमें टेन करूँगा ऐड तो फोर हो जाएगा, ठीक है, ये वाला फोर हो जाएगा, इसमें फोर तो माइनस टू हो जाएगा, इसमें फोर्टीन हो जाएगा। ये बी और डी के कोऑर्डिनेट आ गया। याद रखिएगा दोस्तों, थोड़ा आप अपना एक बार समझ लोगे तो आप दस सेकंड में इसे सॉल्व कर लोगे। समझ में आ गया? जल्दी से नोट करो, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। उसके लिए एक और सपोर्ट में मैंने क्वेश्चन दिया है, आप उसे करिएगा और मुझे बताइएगा चैट बॉक्स में लिख करके कि ये शॉर्टकट आपको कैसा लगा, ठीक है। जल्दी से फटाक से नोट कर लें क्योंकि मैं मिटाने वाला हूं। मैं कभी भी नेचुरल तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व करने में विश्वास नहीं रखता, ठीक है। मैं स्क्रीन से हट गया हूं, जल्दी से कॉपी कर लिया, ओके। नहीं कर, नहीं कर पाए तो वीडियो पॉज करो, प्लीज कॉपी कर लेना, ठीक है। मैं आपको नोट्स भी बनवा के दे रहा हूं जिससे कि आपको एग्जाम में दिक्कत ना आए। एग्जाम के एक दिन पहले भी पढ़ सकते हो। जिस जिस एरिया से प्रॉब्लम आना है वो सारे के सारा मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं। Got it? आइए नेक्स्ट, क्या ये प्रॉब्लम आप करेंगे? Two opposite vertices of a square are three comma four and one comma minus one. Find the coordinate of the other vertices. ठीक है, अपोजिट उसको ओरिजिन पे शिफ्ट कर लो और फिर h minus k by two, h plus k by two आ जाएगा। फिर आप उल्टा कर देना, माइनस लगा देना, सॉल्व, दूसरा d वाला भी आ जाएगा। फिर वापस उसको ऐड कर देना जिससे माइनस किया था, सारे वर्टाइसेस है, ठीक है। ओके नेक्स्ट, हाँ तो दोस्तों थोड़ी सी चीजें हम पढ़ लेते हैं क्योंकि इसकी जरूरत हमें पड़ेगी आगे जा करके। मैंने बहुत शॉर्ट में लिखा है, ध्यान सुनिएगा। स्क्वायर के बारे में अगर हम डिस्कस करें, किसके बारे में डिस्कस करें? स्क्वायर के बारे में, तो proof all sides and diagonals are equal. बेटा all sides are equal and diagonals are also equal, याद रखिएगा। पैरेललोग्राम में प्रूफ करना है opposite sides are equal, parallelogram but not a rectangle. It's, uh, proof it's opposite sides are equal but diagonals are not equal. समझ में आ गया दोस्तों? रेक्टेंगल, रेक्टेंगल की बात करें, प्रूफ करना चाहिए आपको opposite sides and diagonals are equal, opposite sides are equal and diagonals are equal. Okay, rhombus but not a square. Proof only sides are equal but diagonals are not equal. Every square is a rectangle. Every rhombus is a parallelogram. In a rhombus, अगला eighth, diagonal bisect each other at right angle. Okay दोस्तों, ये चीज बहुत अच्छे से नोट कर लीजिएगा, आपको काम आएगी, प्लीज नोट कर लीजिएगा। मैंने बहुत शॉर्ट में लिखा है, ठीक है। अब आपके पास आ गया है, आपके पास आ गया है, प्लीज कोशिश करिएगा जितने भी फिगर बनाए एक्सिस पे बनाएँगे तो आपका क्वेश्चन का आंसर सेकंड में आएगा। आइए दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, if the vertices of an equilateral triangle, equilateral triangle याद रखिएगा दोस्तों, जीरो जीरो और एक पॉइंट देख रखा है थ्री कॉमा रूट थ्री, ठीक है दोस्तों, थ्री कॉमा रूट थ्री ये आ गया, ठीक है। थर्ड वर्टेक्स निकालना है। अब आप मुझे बताइएगा सारे बच्चे, आपको बहुत पसंद आएगी बात, आप मुझे बताइएगा दोस्तों इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है? सर इक्विलेटरल ट्रायंगल में होता है A B equal to B C equal to C A, all sides are equal, और angles, angle A equal to angle B equal to angle C equal to 60 degree. समझ में आ गया इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया? बेटा मैंने ये सारी चीजें आपकी रिवाइज करा दी, root three by four side square square units. ये सारी चीजें देखो कितने अच्छे से, अ, रिवाइज करा दी। देखिएगा दोस्तों, नेक्स्ट इधर देखिएगा, मैं आपको बताता हूँ इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होना चाहिए। ये ए है, ये बी है। सर ए बी के बीच का distance under root of three minus zero का whole square plus root three minus zero का whole square. A B equal to under root nine plus three, that means under root twelve, मतलब क्या होता है टू रूट थ्री।
टू रूट थ्री यानी मतलब ये टू रूट थ्री ये हो गया, तुझे पता है, या तो ये पॉइंट इधर है, ऐसा ट्रायंगल बनेगा, या फिर ऐसा ट्रायंगल बनेगा। समझ में आ गया? सी ठीक है? सी वो सी डैश सी डैश या तो ये कोऑर्डिनेट होगा या ये ये वाला कोऑर्डिनेट होगा या वो वाला कोऑर्डिनेट होगा। क्यों होगा सर? क्योंकि इसकी भी साइड क्या हो गया? टू रूट थ्री है और इसका भी साइड टू रूट थ्री है। होना चाहिए या इसका भी टू रूट थ्री होना चाहिए। मैं करके देख रहा हूँ, फिर अपन बात करते हैं, नहीं तो एक सिंपल मेथड है, वो कर लेंगे अपन। ठीक है दोस्तों, आइए, मेरे ख्याल से इसका जो डिस्टेंस कोऑर्डिनेट होना चाहिए माइनस थ्री रूट ये होना चाहिए। समझ में आया? समझ में आया? देख लें अपन, करके देखने में कुछ नहीं जाता यार, देख लेते हैं। सॉरी बोल देंगे, इससे ज्यादा क्या बोलेंगे। इसका डिस्टेंस तो वही होगा ए सी का, under root of three minus zero का whole square minus root three minus zero का whole square, that means two root three आएगा इसका, पक्का मेरे को दिख गया। और B C under root three minus three का स्क्वायर, अरे ये तो सात से खुला रहा है, root three plus root three का whole square, that means B C equal to ये तो गया, यानी हो गया टू रूट थ्री का होल स्क्वायर, इससे ये गया। ओ my God, ये आंसर बिल्कुल करेक्ट ये हो सकता है, या फिर minus three comma root three हो सकता है, क्योंकि इसी का भी यही आना चाहिए। समझ में आ गया? तो आप ऑप्शन में चेक कर लीजिएगा, ये पॉइंट है या ये पॉइंट है, समझ में आया? ठीक है, एक बार ये चेक कर लेना कि ये ये वाला है क्या नहीं डिस्टेंस, तो आपको अपने आप ही समझ में आ जाएगा एक्सेस पर जब बनाओगे, क्योंकि ये डिस्टेंस टू रूट थ्री होना चाहिए, तो मतलब यही कोऑर्डिनेट होना चाहिए। समझ में आ गया? आप चाहो तो ऑप्शन में लिखा होगा तो आप चेक भी कर सकते हो। ये रहा आपका आंसर, प्लीज कॉपी करिए जब तक मैं सेकंड क्वेश्चन निकालता हूँ। वाह, ओके, जल्दी हरी अप, पोस्ट करो वीडियो को फटाक से, क्योंकि मुझे आपको बहुत कुछ सिखाना है। प्लीज बेटा जल्दी कर लो, ठीक है? नोट करना जरूर कॉपी में, तभी आपको फायदा होगा। ठीक है दोस्तों, थोड़ी स्पीड मेरी ज्यादा रहेगी, पर इसमें syllabus अच्छा कवर कर दूंगा। ठीक है, सेक्शन फार्मूला, सेक्शन फार्मूला दो टाइप के होते हैं। मैं पढ़ाऊंगा कुछ नहीं, क्योंकि पढ़ाने में ना बहुत टाइम लग जाएगा। ठीक है, दो टाइप के होते हैं, एक इंटरनल डिवीजन होता है और एक एक्सटर्नल डिवीजन होता है। आपने सब पढ़ा होगा, इस पर चार शॉर्टकट्स हैं, देखना बड़ा मजा आएगा। इंटरनल डिवीजन, ठीक है, P divides A B, A X one Y one, B X two Y two.
M is to N में। तो याद रखिएगा x equal to बच्चे बच्चे को बताया M x two plus N x one upon M plus N. मैं बहुत कड़वा बोलता हूँ, y equal to M y two plus N y one upon M plus N. अगर ये फार्मूला याद नहीं है तो पढ़ना छोड़ दो बेटा, किसी काम का नहीं हो फिर, ठीक है दोस्तों। इंटरनल रिवीजन, एक्सटर्नल भी बता दूंगा दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही आसान, एनडीए जैसे एग्जाम में आ जाता है ये, एनडीए जैसे एग्जाम में आ जाता है। The coordinates of the points dividing internally in the line joining the points 4 comma minus 2, A 4 comma minus 2, B जल्दी बताइएगा C क्या है आपके पास, 8 comma 6 x comma y, और रेशियो आपके क्या देख रखा है 7 कॉमा 5। तो सभी बच्चों को मालूम होना चाहिए m x to मतलब 8 प्लस एन मतलब 5 into 4 upon 7 plus 5। इससे ज्यादा मैं आपकी मदद नहीं करूंगा, मैं केवल आपको नोट्स बना रहा हूं, इसलिए ये एक सड़ा सा क्वेश्चन भी दिया था, ठीक है। प्लीज जरूर नोट करिए फटाफट, जल्दी से इसे सॉल्व करके मुझे बताइएगा। नेक्स्ट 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 मेरे बच्चों, एक मिनट ध्यान से सुनिएगा। ओके क्या है मैं चेक कर रहा हूँ। वाह वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है। अब देखिए find the ratio, ratio find करने का बोल रहा है, find the ratio, find the ratio, ठीक है दोस्तों। अंडरलाइन करें, शॉर्टकट यहीं से शुरू कर रहा हूं। Find the ratio in which the line segment joining the points 2 comma minus 3, pen भी मत उठाना, मार्कर भी मत उठाना, 2 comma minus 3 and 5 comma 6। Y axis किस पर डिवाइड कर रहा है ये, वाई एक्सिस पे। वाई एक्सिस पर जब भी डिवाइड कोई करता है तो minus x one by x two लिख देना, आंसर आ जाएगा। Minus x one by x two, Y axis पर minus x one by x two, तो एक्स वन की वैल्यू 2 है, minus two upon x two कितना है 5, तो आंसर आ जाएगा minus two is to five पर डिवाइड कर रहा है। समझ में आ गया? डायरेक्ट आपको मालूम है वाई एक्सिस पर एक्स जीरो होता है, एक्स इक्वल टू जीरो। फिर हम क्या करते थे याद है, अगर आपको याद हो तो, ए दिया है, बी दिया है, ये सी, ये टू कॉमा क्या था, टू कॉमा माइनस थ्री था, और ये क्या था फाइव कॉमा सिक्स था। के इस टू वन में डिवाइड करते थे, वाई एक्सिस पे एक्स जीरो, तो या फार्मूला डालते थे M x two plus N x one, याद है, upon M plus N equal to zero, फिर ये निकालते थे। समझ में आ गया नहीं आ गया? आप डायरेक्ट लिख लीजिएगा, मत कुछ करिएगा, सीधी सी बात। एक्स एक्सिस पर शॉर्टकट क्या दिया, minus x one by x two, ठीक है दोस्तों, मैंने यहाँ लिख के भी दिया है पॉइंट।
ओके, ये देखिए, अगर एक्स एक्सिस पर डिवाइड कर रहा है तो minus y one upon y two, X axis पर जब भी डिवाइड करे तो शॉर्टकट ले लो minus y one upon y two. ध्यान रखिएगा इस बात को। समझ में आ गया दोस्तों? ये सेकंड में क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा इसका। ठीक है, ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट नेक्स्ट, ओके ठीक है दोस्त, ठीक है, ठीक है, मैं बता दूंगा। हाँ आगे आ जाइए। The coordinate of the mid point of the line, line segment joining the point two points x one y one. याद रखना, ए कोऑर्डिनेट देख रखा है x one y one, B देख रखा है एक्स टू वाई टू, सभी बच्चे जानते हैं। C is a mid point of A B, M M यानी एम इक्वल टू एन है, तो x के कोऑर्डिनेट याद करो x1 plus x2 by two, y is equal to y one plus y two by two. अगर समझ में आ गया हो तो प्लीज कॉपी जरूर करेंगे आप, प्लीज कॉपी करेंगे समझ में आ गया हो तो। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। वाह क्या बात बोली है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पहले मैं आपको याद दिलाऊंगा, if the coordinate of the mid points of the side of a triangle are, देखो बेटा आपको अगर याद हो तो बताइएगा, ये A दिया है, ये B दिया है, ये C दिया है। D is the mid point of BC, E is the mid point of AC, F is the mid point of AB. इनके कोऑर्डिनेट देख रखे हैं क्या, one two zero minus one, जल्दी करो यार फटाफट, टू कॉमा माइनस वन। ठीक है, अब इनके वर्टाइसेस के कोऑर्डिनेट आपको चाहिए, वर्टाइसेस के कोऑर्डिनेट चाहिए। पता है क्या करते थे, याद करो तुम, तुम याद करो, तुम लिखते थे एक्स वन वाई वन लिखते थे, एक्स टू वाई टू लिखते थे और एक्स थ्री वाई थ्री लिखते थे। फिर इससे आप कितनी इक्वेशन बनाते थे, नाइन इक्वेशन बनाते थे। पता है क्या, two equal to x two plus x one by two. ठीक है, फिर y के लिए लिखते थे minus one equal to y two plus y one by two. फिर इसकी equation one equal to x one plus x three by two, y two plus y three by two equal to two. ठीक है, फिर इक्वेशन बना लेते थे, सेम इसमें भी ऐसी इक्वेशन बना लेते थे। फिर इक्वेशन फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ को ऐड करके x one plus x two plus x three कुछ आ जाता था। फिर इस इक्वेशन में एक्स वन की वैल्यू पुट करते थे तो एक्स टू आ जाता, एक्स थ्री आ जाता था। समझ में आया? ऐसी तो बहुत बड़ी बड़ी इक्वेशन आ जाएंगी। दोस्त मैं चाहूंगा आपको एक लाइन में सॉल्व करना, इसलिए मैं ये सब मिटा दूंगा, ये सब मिटा दूंगा, मेरा शॉर्टकट देखिएगा।
ध्यान से सुनिएगा, मेरा शॉर्टकट आपको ये टेक्निक बहुत बढ़िया लगने वाली है, ठीक है। आप कुछ मत करना, जो मैं बोल रहा हूं वो सुनो। ये क्या लिखा है, बोलिए टू। ये क्या लिखा है, जीरो। इसके अपोजिट में क्या है, वन, तो ये माइनस लगा दे। फिर से देखो, minus one minus one, opposite में माइनस, तो ये कोऑर्डिनेट आ जाएगा वन कॉमा माइनस ए के कोऑर्डिनेट आ गया, ठीक है। फिर से देख लो एक बार, बी के निकाल के दिखाता हूं। ये इसके अपोजिट में ई है, इसलिए याद रखना। One plus two minus zero, two minus one minus one. अब आंसर आ जाएगा थ्री, ये माइनस वन प्लस टू आ जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। सर वेरी गुड, मजा आ गया आपकी बात सुन के, पर मुझे आप थोड़ा और अच्छे से डेप्थ में समझा दो। आइए मैं फार्मूला देता हूँ आपको, इसका फार्मूला ही बना देता हूँ। ये सी है ना, सी के अपोजिट ई है ना, तो डी वाला और ई वाला ऐड कर देना, प्लस कर देना इन दोनों, और इसके अपोजिट वाले से माइनस कर देना एफ से, ठीक है। अब इधर देखो, इसका ए वाले को देखो, ए वाले में ई और एफ को प्लस कर देना, डी को माइनस कर देना। और इस वाले को बताओ, डी को प्लस कर दो, ई एफ को प्लस कर दो, ई को माइनस कर दो, इसके अपोजिट, ठीक है। फिर से देखो, डी वाला वन प्लस जीरो, एफ वाला माइनस हो जाएगा, कॉमा टू प्लस, अब ये माइनस है तो मैं क्या करूं, बोला माइनस माइनस वन, ये आ जाएगा माइनस वन, ये हो जाएगा टू। पूछो क्यों, ये प्लस वन वन से ये कैंसिल हो जाएगा, टू बचेगा। ये कोऑर्डिनेट फाइंड आउट होगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरा शॉर्टकट बहुत अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। प्लीज नोट कर लो इसे, नोट कर लो, जल्दी से नोट करो, प्लीज जल्दी से नोट करो फटाफट। नेक्स्ट, ओके ओके, ठीक है, मिटाने जा रहा हूं दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए पॉज करो वीडियो को और कॉपी करो। एक मिनट में देखना चाहूंगा, हाँ यस, यही ढूंढ रहा था मैं रेशियोज में, ठीक है। The ratio, the ratio in which the line y minus two plus y minus x plus two equal to zero, divide the line joining the point this and this. आइए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, एक लाइन है A B three comma minus one ये कोऑर्डिनेट दिए और ए दिया है एट कॉमा नाइन को एक लाइन डिवाइड कर रही है, जो लाइन है y minus x plus two equal to zero k is to one में। तो आपको याद रखिएगा, आपको इसके रेशियो फाइंड आउट करने हैं। रेशियो फाइंड आउट करने के लिए आपको पता है ये ये निकालना पड़ेगा, x कॉमा वाई निकालना पड़ेगा और उसे आपको इससे पास कराना पड़ेगा, तभी जाके इसके कोऑर्डिनेट आ सकते हैं। बट लेकिन मैं तो आपको डायरेक्ट बात बताऊँगा, शॉर्टकट। क्या बताऊँगा? शॉर्टकट सुनना है तो आइए कैपिटल आर रेशियो लिखो, माइनस लगाओ। क्या बोला मैंने? रेशियो लिखो, माइनस लगाओ। इस वाले में पहले ए वाला का कोऑर्डिनेट डालो, y की वैल्यू क्या है? Minus one, minus three plus two. Clear है? अब इस वाले की इधर वैल्यू पुट कर दो, nine minus eight plus two. तो आइए ratio minus minus four plus two minus two आ जाएगा। अब आप इधर देखिएगा, इधर देखिएगा, ये वन थ्री आ जाएगा। तो आंसर टू बाय थ्री होगा, माइनस माइनस प्लस यानी टू इज टू थ्री। अगर आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ चैट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मुझे आप बताइएगा, जिससे कि मैं आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस बना सकूं। आप अगर मुझसे बात करोगे तो आपको फायदा ज़रूर होगा। समझ में आ गया दोस्तों? VIJAYPATILCLASSES का अपना एक ऐप है, ठीक है, उस पर आपको नोट्स मिल जाएँगे, उस पर आपको मॉक टेस्ट पेपर मिल जाएँगे, आपको टेस्ट देने का मौका मिलेगा, ठीक है, उसे भी आप डाउनलोड करें। समझ गए दोस्तों? आइए next, centroid of a triangle. भाई साहब सेंट्रॉइड ऑफ अ ट्रायंगल, ये भी अच्छा जेईई मेंस में मैंने हमेशा देखा है, जेईई मेंस में अक्सर इस पे क्वेश्चन आता है, अक्सर क्वेश्चन आता है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए सेंट्रॉइड क्या होता है, पहले उसको समझो, ठीक है, ठीक है। यहाँ मैंने लिख के रखा हुआ है बोर्ड पे, देखिए ना, मुझे तो याद है। The point of intersection of the median, the point of intersection of the medians of the triangle, ठीक है, divide the median internally in the ratio two is to one. आइए दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं आपको बताना चाहूंगा, सबसे पहले इधर देखिए एक ट्रायंगल बनाइए, ए बी सी। एक सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूं, D is a mid point of B C, E is a mid point of A C, F is a mid point of A B. अब ए से इस डी को मिलाओ, बी से इस ई को मिलाओ, समझ लेना बात, ठीक है। सी से इस एफ को मिलाओ, जहाँ पे इंटरसेक्ट करता है वो सेंट्रॉइड होता है, जो किसी भी लाइन को टू इस टू वन में डिवाइड करता है। सेंट्रॉइड के coordinate x one plus x two plus x three by three होते हैं, y one plus y two plus y three by three होते हैं। आप सबको मैं बताना चाहूंगा, इस पर थोड़ा सा ध्यान दिलाना चाहूंगा। याद रखिएगा दोस्तों, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस पर हमेशा मैंने एक प्रॉब्लम देखा है, पता नहीं क्यों आता है, लेकिन समझ में आ गया दोस्तों। जल्दी से नोट करो, फटाफट फटाफट नोट करो। Wow, two vertices, vertices of a triangle, इधर देखिएगा, two vertices of a triangle A B C, ठीक है, क्या दिया हुआ है, माइनस वन फोर, क्या दे के रखा है भाई, फाइव टू, है ना, यही दिया ना। If its centroid is zero comma minus three, तो सेंट्रॉइड, सॉरी सेंट्रॉइड देख रखा है zero comma minus three, zero comma minus three, तो थर्ड निकालना है, x three y three find out करना है, ठीक है दोस्त, अभी कर लेते हैं। X equal to x one plus x two plus x three by three, x का मतलब क्या होता है, zero plus minus one plus five plus x three by three, ये जीरो, अ, में चला जाएगा, तो x three I think minus four हो जाएगा। और बच्चा बच्चा जानता है एक्स थ्री माइनस फोर। दूसरी बात आप सेकंड भी कर सकते हो, y equal to y one plus y two plus y three by three, y की value minus three, y one की four, two, y three by three, answer minus nine minus six equal to y three, तो वाई थ्री इक्वल टू ये सिक्स हो जाएगा, उधर जाएगा माइनस सिक्स हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, माइनस फिफ्टीन। तो भाई साहब वो जो पॉइंट फाइंड करना था माइनस फोर का माइनस फिफ्टीन, प्लीज नोट करें, प्लीज नोट करें जल्दी, हरी अप, जल्दी से नोट करें, हरी अप, फटाफट नोट कर लिया, चाहो तो वीडियो को पोस्ट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। वाओ, ये भी क्वेश्चन नहीं आया। अच्छा, जो क्वेश्चन नहीं आए ना वो ज्यादा मैं फोकस करता हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है इन्हीं की बारी है अब, ठीक है। अब क्या देख रखा है, minus two three four minus three and four five are the mid points of the sides of a triangle.
A B C, A B C. अब बताइएगा दोस्तों, ये मिड पॉइंट है डी, ये ई, ये एफ। दोस्तों सबसे पहले माइनस टू थ्री, अब आंसर देखिएगा four comma minus three, answer देखिएगा यहाँ पर फोर कॉमा फाइव। आपको मैं बता दूं, आपको मैं बता दूं दोस्तों, याद रखिएगा सबसे पहले एक सबसे सुंदर बात, देखिए मैंने कहा था ना सेंट्रोइड क्या होता है, point of intersection of medians. याद रखिएगा, आपको बता दूं ए बी सी का जो सेंट्रोइड होगा, इनका जो मिड पॉइंट है डी ई एफ का सेंट्रोइड सेम पॉइंट पर होगा। इसलिए याद रखना डायरेक्ट फार्मूला लगा करके मिड पॉइंट से भी आप सेंट्रोइड फाइंड कर सकते हो। Minus two four four upon three, x equal to two, ठीक है, y is equal to three minus three plus five by three, ये कैंसिल हो गया तो y equal to five by three, ये आपका सेंट्रोइड आ गया two comma five by three. Okay दोस्तों, फटाफट नेक्स्ट आइए, ऑर्थो सेंटर क्या होता है इसे समझने की कोशिश करो। Ortho centre of a triangle, ठीक है, is a point of intersection of altitudes. याद रखना क्या होता है बेटा, point of intersection of altitudes. याद रखिएगा दोस्त मेरे बेटा, सबसे पहले आपको मैं बताना चाहूंगा, इधर नोट करिएगा आप इस बात को, ए बी सी, मैंने सेंट्रोइड में कहा था point of intersection of medians, ये मिड पॉइंट को मिलाते हैं। अब ये ए से अपोजिट लाइन पर यहाँ केवल परपेंडिकुलर डालेगा, मैंने जानबूझ के तिरछा डाला, समझ में, परपेंडिकुलर डालेगा, परपेंडिकुलर, ना कि मिड पॉइंट। मिड पॉइंट दिखना नहीं चाहिए आपको, समझ में आ गए, मिड पॉइंट समझ गए दोस्तों। यहां से देखना, इससे इस पर परपेंडिकुलर डलेगा, इससे इस पर परपेंडिकुलर डलेगा, जहां पर ये मिलेंगे ये ऑर्थो सेंटर होगा। समझ में आ गया नहीं आ गया, ortho centre. Next circumcentre, the circumcentre of a triangle is the point of intersection of perpendicular bisectors of the sides of a triangle. देखो बेटा, मैं सिंपल लैंग्वेज में समझा देता हूं आपको, अच्छे समझ में आ जाएगा, जिससे कि आपको बहुत फायदा होगा। ए बी सी, ऐसा पॉइंट जहां से परपेंडिकुलर भी ड्रॉ हो जाए और मिड पॉइंट भी हो जाए।
उसे हम सरकम सेंटर बोलेंगे। समझ में आ गया ना? परपेंडिकुलर भी ड्रॉ हो जाए, मिड पॉइंट भी हो जाए, उसे हम सरकम सेंटर बोलेंगे। ठीक है, अब देखिए ऑर्थो सेंटर, सरकम सेंटर, सेंट्रॉइड के बीच रिलेशन याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये नोट कभी नहीं भूलना आपको, ये इस पर क्वेश्चन जरूर आता है। In a triangle ABC, the orthocentre O, centroid G, circumcentre H are collinear. G divides orthocentre, circumcentre internally in the ratio two is to one. आइए मैं आपको समझा देता हूँ, ये भारी भरकम लाइन नहीं है, बहुत ही आसान है, बहुत ही फायदेमंद बात बोली मैंने आपको। देख लेते हैं आप, इधर देखिएगा, इधर देखिएगा, सबसे पहली सबसे इंपॉर्टेंट ए बी सी, ठीक है। एक ही ट्रायंगल में अगर तीनों बनाऊं तो पहले ऑर्थो सेंटर दिखता है, फिर सरकम सेंटर दिखेगा, फिर, अ, नहीं सेंट्रॉइड दिखेगा, फिर सरकम सेंटर दिखेगा। वो एक ही लाइन पर लाई करते हैं जो टू इस टू वन में डिवाइड करते हैं। समझ में आ गया नहीं आ गया? फिर से देख लो, ऐसा आएगा ऑर्थो सरकम, अ, सेंट्रॉइड और सरकम centre two is to one में डिवाइड करते हैं। समझ में आ गया दोस्तों? हमेशा अगर एक ही ट्रायंगल में बात करें तो इस पर क्वेश्चन बहुत अच्छे बनते हैं। ठीक है, आइए ऑर्थो सेंटर दे के रखा है और सरकम सेंटर देख रखा है, सेंट्रॉइड फाइंड करना है। ऑर्थो सेंटर, अरे यार बोले सर ओ ये देखो सरकम सेंटर, ये लो सर बोले, अभी बता देता हूँ, two comma one, seven by two comma five by two. अब आपको सेंट्रॉइड निकालना है, ठीक है सर, अभी निकाल देते हैं। एक फॉर्मूला क्या होता है, section M X two plus N X one upon M plus N, X is equal to M X two मतलब seven by two plus N one यानी टू, आंसर टू प्लस वन, इससे ये कैंसिल हो गया तो nine by three that means three. समझ में आ गया दोस्तों? नंबर अगला, y is equal to M Y two plus N Y one upon M plus N, y is equal to two Y two five by two plus one one upon two plus one, इससे ये कैंसिल हो गया, five plus one by three, answer is two. तो आपका ऑर्थो सेंटर नहीं सॉरी सेंट्रॉइड क्या आ गया थ्री कॉमा टू। मजा आ गया होगा आप लोगों को दोस्तों। जल्दबाजी में फटाफट लिख रहा हूँ आपके लिए क्योंकि टाइम बचेगा जितना मेरे पास उतना मैं आपको बहुत अच्छा काम करके बता सकता हूँ, आपके लिए बहुत पॉजिटिव दे सकता हूँ। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर बात लिखी हुई है। इसके अंदर ऑर्थो सेंटर दिया है, सेंट्रॉइड दिया है, सरकम सेंटर निकालना है, कुछ नहीं करना है यार। ये वाला पॉइंट अब गिवन है, ये और ये वैल्यू होगी आपकी एक्स टू वाई टू वाली नहीं होगी, ये और ये वैल्यू नहीं होगी, निकाल लोगे यार, ये तो आता ही होगा। ठीक है, वीडियो पॉज करो और मुझे इसका आंसर जरूर भेजो। समझ में आ गया नहीं आ गया, ये बात याद रखिएगा। नेक्स्ट, वाओ, ऑर्थो सेंटर दिया है, सरकम सेंटर दिया है, फाइंड करना है सेंट्रॉइड। अरे ये क्या लिखा है, नाइन पॉइंट सेंटर। हाँ बता देता हूँ, नाइन पॉइंट सेंटर, सीधी सी बात है, ऑर्थो सेंटर, ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर का मिड पॉइंट होता है। ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर का क्या होता है, मिड पॉइंट होता है। आप सबको पता होना चाहिए, one comma one, three by two comma three by four. अब बेटा इसका निकालना है तो one plus three by two by two, one plus three by four by two निकाल लीजिएगा आप, फाइव बाय फोर निकाल लीजिएगा सेवन बाय एट। खत्म हो गई बात। समझ में आ गया दोस्तों, बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया आप लोगों को, बहुत मजा आ रहा है। ठीक है, अब दोस्तों नेक्स्ट, जल्द ही मैं, मतलब ये मान के चलिएगा आज ही मैं आपको फिर से एक और क्लास देने वाला हूं कोऑर्डिनेट पर। दो क्लास में आपका कोऑर्डिनेट खत्म हो जाएगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल, एरिया के बारे में बहुत सारा काम करना है, वो खत्म करके मैं स्ट्रेट लाइन पे आने वाला हूं दोस्त। मैंने तो अपना टॉप गियर डाल दिया है, अब आप लोग अपना टॉप गियर कितना डाल पाते हैं उसे देखना है। दोस्तों मेरे साथ आप लोग हार्ड वर्क करोगे तो मैं आपकी रैंक हंड्रेड परसेंट इंप्रूव करा दूंगा। समझ में आ गया दोस्तों? आपका कैसा लगा मेरा ये वीडियो आप मुझे चैट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। नंबर सेकंड, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हर एक चीज़, हर एक इंफॉर्मेशन आप तक इजीली पहुंच जाएगी। लाइक करें एंड शेयर करें। ठीक है दोस्तों, चलिए अगली क्लास में मिलते हैं। ओके बाय बच्चों।